हलो फ्रेंट्स मैं मुकेस कुमार नोटबूक स्टेडी में आप से भी का स्वागत करता हूँ तो फ्रेंट्स हम लोग का जो जेस मास्टर को हमब सिरिज दिया जा रहा आज उसका हम लोग एपिसोड जो 13 है उसके 10 टॉप इसको पूरा करेंगे और ना सिर्फ पूरा करेंगे बलकि इस वीडियो के माध्यम से हम लोग जितने भी important fact है उसको समझेंगे और साथ साथ उसको याद भी कर लेंगे तो अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब किजिए आप इसको like किजिए share किजिए और bell icon पे जाके प्रेस कर दे ताकि मैं जो भी नया वीडियो अप्लोड करूँ तो उसका notification आप लोग के मिल जाए इसके साथ साथ मेरे चैनल प प्लेलिस्ट में जाके और NCRT सार संगरा के जो मेराथन वीडियो आते हैं मेराथन क्लास तो उसको भी मैं अपलोड कर चुका हूं तो यह सारे चीज आप जाके प्लेलिस्ट में देख लें तो आज जो हम लोग का 10 topics है उसको उसमें जो first topics है हम लोग का वह है आपका Indian politics का ज थोड़ा English के terminology यूज किजिए तो उसको भी मैं यूज करूँगा तो आप लोग इसको थोड़ा सा adjust कर लिजएगा English medium को बच्चे मैं कोसिस करूँगा कि आप लोग को भी यह समझ में आए तो चले friend सुरू करते हैं तो first यहां एक box दिया गया है आपका कि अनुचेद 19 का article 19 का अंतरगती इसमें हम लोगो 6 परकार का जो है आपका मौली का दिकार दिया गया है तो क्या है यह 6 परकार तो यह है आपका वाकियों अभी वेक्ति की सोतनता यह article 19 का जो है अनुचेद 19 है उसका 1 का A में है यानि speech and expression freedom to speech दिया गया है आपका 19 का A में उसके बाद है आपको बोलने का दिकार फिर सांती पुर्वक यहां देख सकते है सांती पुर्वक हतियार रही सम्मेलन करने का आप बोल सकते है उसके बाद आप सम्मेलन कर सकते है बिना हतियार के यह है अनुचेद 19 का A का B में यानि आप अगर इसको हम लोग कि नेते संगम्पी हो सकते पीज्ब पने की दिया गया है फिर भारत की राज्यों में संच्रन करने के अधिकार है 19 का 1 का D में दिया गया है आपका move फिरली throughout Indian territory में आप कहीं भी जा सकते हैं उसके बाद भारत की किसी भी भाग में निवास जब आप आना जाना कर लेते हैं तो आप कहीं भी वहां बस सकते हैं तो 19 का 1 का E में दिया गया है तथा कोई विति आजिवी का वेवसाय आप वेपार भी कर सकते हैं तो ये छे परकार का आपका जो स्वतंता का अधिकार जो दिया गया है फ्रीडम जो मॉली का अधिकार का तो ये 19 में दिया गया है 19 का A से लेके 19 का E तक में तो आप इसको देख लिए सबसे पहले आप बोलने का पिर राइट टू फ्रीडम दिया हुए आज स्पीश टू फ्रीडम उसके बाद संग बनाने का अधिकार उसके बाद सौरी फ्रेंट स्पीश टू फ्रीडम फिर सांती पुर्वग आप हतियार लेकर सम्मेलन कर सकते हैं फिर संग बना सकते हैं फिर आप कहीं भी भारत में आ जा सकते हैं, अगर आ आना जाना कर लिए तो कहीं भी आप बस जांए, बस जाते हैं तो कहीं भी आप वेपार कर सकते हैं, तो यह छे परकार का है, चलिए अप नेश्प पॉIN्ट को हम लोग समझते हैं भारती सुविदान के किस अनुछेत के अंतरगत या पराउधान किया गया है कि किसी अपराद के अभियुक्त को स्वें अपने विरुद गवा बनाने के लिए बाद नहीं किया जा सकता है तो यह है आप आर्टिकल 20, आर्टिकल 20 का सी के अंतरगत है, तो आर्टिकल 20 में अपराधों के लिए दो सिद्धी का अधिकार दिया गया है, तो इसके अंतरगत क्या बताया है, कि किसी भी वेक्ति को तीन परकार का इसमें सोतनता दिया गया है, बीस में अपराधों के लिए दो सिद्धी के लिए तो इसके लिए है कि किसी भी व्यक्ति को एक अपराद के लिए सिर्फ एक ही बार सजा मिलेगी अनुछे 20 के अंतरगत अपराद करने के समय जो कानूने उसी के अतहत मिलेगा आज जो अपराद के अगर आपका केस दो साल बाद आपका जज्जमेंट आ रहा है तो लेकिन उस समय जो अपराद के लिए उसी के अंतरगत आपको सजा मिलेगा और ठर्ड किसी भी व्यक्ति को स्वें की विरुद नियाले में गवाही देने के लिए बात नहीं किया जाएगा या 20 में है तो अपराद के व्यक्ति को स्वें अपने विरुद गवाही नाने के लिए बात नहीं किया जाएगा या अनुचेद 20 में निष्ट है समिधान की कौन से निष्ट है समिधान का कौन सा अनुचेद दो सिद्धी के संबंद में अभि व्यक्ति को दोहरे डंड एओम सो अभि सासन से सरक्षन परदान करता है तो अनुचेद 20 जैसे मैंने बताया आपको उसके बाद है भारती समिधान का कौन सा अनुचेद व्यक्ति की विदेश यात्रा के अधिकार को संरक्षन परदान करता है व्यक्ति के तो ये है आपका अनुच्छेद 21 ये आप ध्यान में रखेगा अनुच्छेद 21 है आपका प्रानियम देविक सुतंता का अधिकार ये आपको ध्यान में रखना होगा निष्ट है मौलिक अधिकार के अंतरगत कौन सा अनुचेद बच्चों के सोसन की विरुद प्रावधान से समंदित है तो बच्चों का जो सोसन से समंदित जो प्रावधान है यह है आपका अनुचेद 168 में है दिया हुआ कौन सा अनुचेद 24 में जो है मौलिक अधिकार के अंतरगत कौन सा अनुचेद बच्चों के सोसन के विरुद प्रावधान से समंदित है तो अनुचेद 24 में है अनुचेद 24 जो है इसमें बताया गया है कि बालुकों का यह जो सोसन के विरुद प्रावधान जगा है तो वहां आपको उनको काम करने से आप उसको नहीं नियुक्त कर सकते यह अनुचेद 24 में है भारती समिधान के अनुचेद 25 में परियुक्त हिंदू सब्ड में बौध जैन और सीख धरम संबलित है यह ध्यान रखिएगा नेश्ट है भारती समिधान का अनुचेद 30 का एक अलफ संक्यों को को अपनी रूची के सिक्षन संस्थान को अस्थाप कि वे लोग अपने रूची के अपने पसंद के अनुचेद 32 के अंतरगत कौन से अधिकार परिवर्तित किये जा सकते हैं तो अनुचेद 32 के मौली का अधिकार और अनुचेद 32 को ही आपके जिसके अंतरगत अनुचेद 32 जिसको हम लोग समिधानिक उप्चारों का अधिका भी कहते हैं और इसको भीम राव अंबेतकर द्वारा समिधान की आत्मा कहा गया है तो अगर आपसे कोश्चन पूछे कि किस अनुछेद को आत्मा कहा गया है समिधान की तो अनुछेद 32 याद रखेगा नेश्ट है मौली का दिकार का सरक्षक कौन है तो नियाई पाली का है तो इसके लिए आप नियाले का दर्वाजा खटखटा सकते हैं नेश्ट है लॉक्टब भीम रावन बेतकर ने मौली का दिकारों में से की से समिधान का हिर्देयम आत्मा कहा है तो समिधानी कुप चारों का दिकार अनुछेद 32 है उनको कहा है इसके अंतरगत क्या होता है जब आप नियाले का दर्वाजा खटखटाते हैं तो नियाले जो है आपका कोड जो है पांच परकार क्या आपको आदिस निकालते रीट जारी करती है अलग-अलग रीट है इसको हम लोग आगे देखेंगे निश्ट है वेक्तिकस सोतंता के अधिकार के लिए कौन सी याच का दैर की जा सकती जैसे मैंने बताया पांच परकार की तो वेक्तिकस सोतंता अगर अपका है तो बनिप्धिक्षिकरण है या जो है आपका इसके अंतरगत होता है क्या इसके दवाला नियाले जो है जिनको बन्दी बनाया जाता इसमें जो खली अपवाद आ जाता है कि आने जाने का समय को छोड़ कर इस से न्यारे बंदी बनाए जाने का विचार कर सके जान सके तो यह है बंदी पतिक ची करन नेश्ठ है संसत्त को मौली क अधिकारों में संसोधन का अधिकार किस वाद में निन्ने के अधार पर प्राप सम्विधान संसोधन के द्वारा मौली का दिकार की स्रेनी से हटा कर केवल वैधानी का दिकार बना दिया गया है तो 44 सम्विधान संसोधन 1978 के द्वारा संपत्ति का दिकार को हटा दिया गया है ये आप याद रखिएगा निष्ट है वर्तमान समय में भारती समिधान के अंतरगत संपत्ति का अधिकार क्या हो गया है तो अब ये right to property जो है वह वैधानी का अधिकार हो गया है सूचना का अधिकार यानि right to information एक विधिक अधिकार है जो सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 के माध्यम से परतान किया है आपका right to information आप RTI जो है दाखिल करते हैं तो ये ही सूचना के अधिकार के अंतरगत आता है 2005 में यह शुरू हुआ था है आर्थिक रूप से पिछड़े वर्ग economically weaker section EWS को आरक्षन पतान करने के लिए समिधान में कौन से अनुछेद किया गया अभी हाली में मोधी सरकार द्वारा मोधी के सरकार द्वारा आर्थिक रूप से जो पिछड़े वर्ग है economical weaker section के लोग उनके लिए आरक्षन का प्रवधान किया गया तो यह जो किया गया है अनुछेद 15 एम 16 के अंदरगत किया गया अनुछेद 15 में जैसे बताया जाता है कि आपका धरम जाती लिंग या जर्म के अधार पर भेदभाव नहीं किया जाएगा किसी भी छेतर में आप का लोग नी वेजन के विसे में आउसर की समानता मतलब आपका नागरियों के अउसर के समानता के लिए आपको कहीं भी किसी में उसमें भेदभाव नहीं किया जाएगा इसलिए अनुछेद 15 और 16 में या आर्थिक रूप से पिछड़े वर के लिए किया गया है नेश्ट द दिकार यह याद रखिएगा अनुछेद 301 नेश्ट है और सम्विधान के अनुछे आपका छ्यासमा सम्विधान संसोधन द्वारा इसे लागू किया गया था नेश्ट है भारति सम्विधान द्वारा परदत सम्वेधानिक उपचारों का दिकार गैर नागरिकों को भी उ उनको भी है नेश्ट है कौन सा मूल अधिकार राष्टी अपात का नेश्टनल इमर्जनसी में भी समाप या सीमित नहीं किया जा सकता है तो जब इमर्जनसी लगता है देश में राष्टी अपात का लगता है अभी तेक तीन बार राष्टी अपात का लग चुका है एक ब वैक्टिगस सोतंता अनुचेद 19 और अनुचेद 21 को छोड़ कर बांकि सभी आपके मौलिक अधिकार समाप्त हो जाते हैं यह याद रखियेगा तो वैक्तिगस सोतंता और जीवन का अधिकार को छोड़ के सभी मौलीक अधिकार fundamental right आपके समाप्त हो जाएंगे नेश्ट है बंधुआ मजदूर उनमलन अधिनियम बॉन्डेट लेवर एबॉलेशन एक्ट संसर द्वारा किस वर्स पारित किया गया तो वर्स 1976 में पारित किया गया अब यहां कुछ फंडामेंटल आपके राइट दिये गया है मौली का अधिकार दिये गया है आईए इनको हम लोग एक चार्ट के मादियम से देखते हैं तो सबसे पहले है समानता का अधिकार अनुछेद 14 से 18 में आपका जो है समानता का अधिकार दिया गया है उसके बाद है सोतंता का अधिकार अनुछेद 19 से 22 सोतंता का अधिकार है सोसन के विरूत अधिकार अनुछेद 23 से 24 सो इक्षा समंदी अधिकार अनुछे 29 से 30 आपका और लाश्ट है आपका समवेधानिक उपचारू का अधिकार अनुछे 32 तो ये आपको याद रखिएगा नेश्ट है अनुछे 26 के अंतरगत सभी धर्मावलेमियों को धार्मिक संस्था की अस्थापना एम धार्मिक कारेयों के प्रबंदन का अधिकार प्राप्त है जिया अफ्रेट 25 से 28 जो आपका धार्मिक धर्म की सोतनता का अधिकार उसके अंतरगत जो है आपका सभी धर्मावलेमियों जितने भी धर्म के लोग है धार्मिक संस्था की अस्थापना एम कारेयों का प्रबंद का अधिकार कर सकते ह है अनुचेद 26 में अब हम लोग आ जाते जोग्रोफी में जिसमें आज हम लोग बायो डाइवर्सिटी जेविवित्ता को पढ़ेंगे और इस जेविवित्ता पर आपका इंभॉर्मेंट एंड एकोलोजी पर मैं एक मास्टर वीडियो बना चुका हूं तो अगर आप लोग नहीं देखे हैं तो मैं डिस्केशन में उसका लिंक दे दिया हूँ आप वहां से जाके इसको देख सकते हैं तो भारत में ये राष्टी उद्यानियानी नैस्नल पार्क कहां कहां है इसको एक चार्ट के माध्यम से बताया गया है आईए हम लोग उत्तर से दक्षिन की और चलते हुए इसको देख लेते हैं और इसमें जो इंपॉर्टेंट होंगे उन्ही को मैं समझाओंगा जैसे हिमाचल पर्देश में सुरुआत करते हैं लद्दाक से तो लद्दाक में जो आता है कोश्चन वा हैमिस आपका नैस्नल पार्क भारत का राष्टी उद्यान है ज हर्वा उत्तर से इस तरह पश्चिम से होते होएं चलेंगे उसके बाद आपक्या आ जाता है अपका हिमाचल प्रदेश हिमाचल पर्देश में जो हैं आपका वरेद हमाले खीर गंगा पीन घाटी और सिंबाल बारा है नेश्ठ है हर्वा रियाना हर्याना में हम देखते है आपका दो हैं कालेस्वर और सुल्तानपूर हरियाना में है निष्ट है राजस्थान राजस्थान में काफी कोछ पूछा जाता है आपका खासकर केवला दे राजस्थान में रंतंबोर सिरिस्क का ये तीन हमेंसे कोश्चन पूछा जाते हैं और केवला दे जो है वह आपका भरतपूर जीला में है उसके साथ मुकंदरा और मर्वस्थलिये निष्ट है अगर आप गुजरात के छेतर में आते हैं तो आपका गीर और मेरिन राष्टिय पार गुजरात में है जस बलेगबग बसंदा भी है गोवा में एक है महावीर मोलम ये कोश्चन पूछा जाता है महावीर राष्टिय उद्यान कहा है तो गोवा करनाटक में आपका दो तीन पूछे जाते हैं जिसमें आपका सबसे फेमस है बांदिपूर कुदरे मुख ये दो काफी फेमस है उसके साथ राजी गांदी जिसे नागर होल राष्टिय पार्क पी कहते हैं ये भी इंपॉर्टेंट है और आपका कुद्रे मुख चलिए बनने घटा भी है नेश्ट है केरल में आजाते हैं तो केरल में आपके छे राष्टिय पार्क हैं ये हैं आपका अन्नाई मुदी इरावी कुलम मत्ही कतल सोला परांबी कुलम पेरियार पेरियार आते हैं और साइलेंट वेरी सांध घाटी उसके बाद तमिल नाटू के छट में आते हैं हम लोगों तमिल नाटू में जो है आपका मुद्दू मलेई ये इंपोर्टेट है इंदरा गांथी कहां है राष्टिय पार्क तथा बिंडी मनार मेरीन और मुकुरूती राष्टिय पार्क आंध परदेश में आप दियान रखेगा तो राजीव गांथी रामिश्वरम में जो आपका इस्थित है आंध परदेश में वहाँ है उपर क्यों चलते हैं तो तेलंगाना तेलंगाना में आपका महावीर हरीना वंस्थली ये याद रखेगा महावीर एक है आपका गुवा में लेकिन अगर हरीना वंस्थली पूछेगा तो ये आपका तेलंगाना में है तता केशु ब्रहमनंद रेड़ी, च्छतिस गड़ में ये important को आते हैं कि इंद्रावती कहा है तो च्छतिस गड़ में और गुरु कासी दास या भी आपका च्छतिस गड़ में है उडिसा बात कर लेते हैं, उडिसा की तो भीतर करनीका और सिमली पाल काफी फेमस है आपके राष्टि उद्यान इसनल पार छारखंड में एक है, वह है आपका बेतला जो पलामू में है ये आपको ध्यान में रखना होगा, बिहार में बालमी की राष्टि उद्यान है इसके साथ-साथ, अगर हम लोग इस्टरन साइड में जाएं तो इस्टरन पूर्वी भारत में आपका पस्चिम बंगाल में अगर चाते हैं तो पस्चिम बंगाल में आपका जो इंपॉर्टन है बुकसा, आपका सुंदरवन, सिंगली लिला ये तीन बहुत ही फेमस है, उसके साथ-साथ, गुरु मारा, नियोरा वेली, जल्द पारा अंडुमान निकुबार में आपके जो हैं इंपॉर्टन हैं, वे हैं आपका पस्चिम बेल, उत्री बटन दीब, सेडल पीक, सौथ बटन दीब, ये काफी इंपॉर्टन आपके राष्टी पार्क हैं तता महात्मा गांधी पस्चिम बगाल से हम लोग अगर इस्टन साइट में जा रहे हैं तो तिरिपूरा में आपका बिसोन, कलाईडेड तथा मिजुरम में आपका आ जाए तो फवंग पूई, नीला परवद, मुरलेड, मनीपूर में, काइबूल लाम जावा, ये काफी इंपॉर्टन आफ्रेंड, काइबूल लाम जावा कहां है तो ये पूछा जाता है मनीपूर में, नागा लेंड में, इटाकी, आपका फिर उपर चलते हैं हम लोग, तो असम में है, आपका ये असम का हमेशा आता है, आपका मानस और काजी रंगा इंपॉर्टन है, मानस और काजी रंगा निसनल पारक का है, तो असम में है, इसके बाद डिबरू से खवावी, अनुराचल पदेश में, नाम दफ़ा आता है, आपका नाम दफ़ा का है, तो अनुराचल मेघाले में आपका नो क्रेक में फॉलो की गाटी फिर हमारा हिमाचल परदेश में तो हिमाचल परदेश में आई थिंक मैंने बता दिया है चलिए आज आते हम लोग मद्ध भारत की और तो बद्ध भारत में तो उत्तर परदेश में आपका दूद हुआ है उसके साथ-साथ मद्य पर्देश, मद्य बार्द में सबसे ज़्यादा राष्ट ये नैस्नल पार्क है यहाँ आपको काना, माधो, पेंच, ये ध्यान में रगए है पेंच जो है आपके महाराष्ट में भी पड़ता है तो इसको आप थोड़ा सा देख लिजेगा उसके साथ-साथ-साथ-पूड़ा, पन्ना, ये इंपोर्टन्ट हैं आपके तो ये थे आपके इंपोर्टन्ट नैस्नल पार्क जिसको मैंने चार्ट के माध्यम से बताया आप इसको क्या किजिए, इसको आप मैप के माधियम से, आप एटलस या जो भी आपके पास मैप है, उसके माधियम से आप इसको समझने की कोसिश किजिए, चलि फ्रेंड, अब हम लोग वर्ल जेोग्राफी की और देखते हैं, World Geography में आज हम लोग घाटी एवां पठार घाटी किसे कहते हैं पठार किसे कहते हैं और उसके जो important fact हैं उसको समझने की कोजिस करेंगे तो वर्ट आजाता है कि घाटी यानि वैली किसे कहते हैं तो वैली यानि दो पहाड के बेच में जो संकरा यानि पतला सा भाग होता है न धसा हुआ तो उसी को हम लोग वैली कहते हैं घाटी कहते हैं और जो आपका पतार होता है वाद धरातल के आपका बराबर जो आपका धरातल से जो उपर वाला portion जो थोड़ा से height दिन का थोड़ा ज्यादा रहता है तो उनी को हम लोग पठार कहते है जिसको प्लेटू कहते है अपलोड एरिया और फ्लेट और रफट अफ सर्फिस होता है पठार का तो यह आप इसको ध्यान में रखेगा चलिए अब इंपॉर्टेंट फैक्ट को देखते हैं कि समुद्र तल से तिबबत के पठार की ओसत कर आजाता है स्वात घाटी या गिलगित घाटी पाकिस्तान की परमुक घाटियां हैं वहली हैं great artisan बेशिन जो है वह किस देश में इस्थित है तो यह जो है आपका अस्टेलिया में है और basin जो होते हैं वो पहाडों के अंदर से जो आपका पानी जो जल का जो निसकासन हो जो है is one of the largest underground fresh water resources है जो कि अस्टेलिया में मतलब कि दुनिया की सबसे बड़ी जो है आपका अंडर वाटर है पहाडों के अंदर से जो पानी का सोर्स निकलता है वही है आपका ग्रेट आर्टिजिन बेसिन जो कि अस्टेलिया में है नेस्ट है व्रिहिद बेसिन ग्रेट बेस और कहां है ये इसको समझते हैं अमलों तो पामीर का पठार जो है या तिबबत का पठार तो तिबबत चीन वाले भाग में इस्थित है कोलोंबिया का पठार संयुक्त राज अमिर्का में अनातूलिया का पठार तूर्की में इस्थित है सान पठार मैनमार में इस्थित है मध्य साइबिरिया पठार रूस में इस्थित है लिबिया का पठार लिबिया एउ मिस्र में कोलो रेडो पठार संयुक्त राज अमिर्का में पिड्माउंट पठार संयुक्त राज अमिर्का में पेटागोनिया का पठार आपका अर्जंटीना में पेटागोनिया का पठार ग्वियाना पठार आपका वेनुजुला ग्वियाना में इस्थित है, मॉंटो ग्रोसो पठार ब्राजिल में इस्थित है, मंगोलिया का पठार मंगोलिया चीन में इस्थित है, मंगोलिया चीन के निचे आजाएए, पोतवार का पठार पाकिस्तान में इस्थित है, इसके सा साथ मेशेटा पठार तो यह आपका मेशेटा का आईबेरिया प्राइदी पिस्पेन में इस्थित है अलास्का यूकेन तो संयुक्त राजा मेरे का अलास्का में इस्थित है एसिया माइनर तूर्की में है लौरेंसिया पठार कनाडा में इस्थित है तकला मकान पठार जो है वह आपका चीन में स्थीत है मालवा का पठार भारत में मालवा का पठार आप आजाएए सत्पूरा विंद्याचल सिनी के पास किमरेले का पठार आपका अस्टेलिया में स्थीत है अदामावा पठार नाइजेरिया में अफेरिकन कंट्री लोयस का पठार चीर में है तो ये इंपॉर्टेंट आपके पठार हैं नेश्ट हम लोंग देखते हैं इस तरफ आपके विस्की अपरमू घाटिया है तो घाटियों के समझते हैं तो नुब्रा घाटी कुश्चन है भारत में कहा है तो जम्मू कस्मीर में स्थित है दस चोटियों की घाटी कर्नाडा में रोम सिटेलन घाटी वैली नार्वे में लौटर बुनेन घाटी स्विट्चर लेंड में अराकू घाटी भारत के आंध्र पतेसंते लंगाना में हैं खुम्बू घाटी नेपाल में गीजर की घाटी रूस में दामोदर भारत हिमाचल पतेस में हुंजा घाटी पाकिस्तान वेले डेला लूना घाटी चीली में नीलम घाटी पाकिस्तान में बराक घाटी भारत के असम में इस्थित है ओलॉम्पिक घाटी केलोफोनिया में चितवन घाटी आपके नेपाल में इस्थित है चुम्बी घाटी आप की तिबबत मिस्तित है वहां से भारत भुटान ततचीन तीनों देशाओं की सीमा एक दूसरी को असपर्स करती है चुम्बी घाटी नेश्ट है हम लोग आजाते परियावरन में तो इसमें अंतराष्टिय परियावरन सम्मेलन इंटरनेशनल इंवार्मेंटल कॉन्फरेंस है कुछ हुआ है इसको हम लोग देखेंगे आईए तो फर्स्ट है अंतराष्टिय मानो सम्मेलन परियावरन इस्टोकोम ये आपका 1972 में हुआ था तता इसका जो परमुख है कि पांच जून को इसी के कंफरेंस के तता पांच जून को परियाव सम्मेलन हुआ था और सामुंद्रिक परियावरन की सुरक्षा इसका उस समय महपून निने लिया गया था लंदन सम्मेलन जो हुआ था कॉन्फरेंस 1975 में सम्मुद्र में कच्रे के निस्तारन के लिए था ये जो इंपॉर्टेंट है मैं उसको आपके साथ डिसक्रस करता हू जैसे विएना सम्मेलन इंपॉर्टेंट है ये ओजन अस्तर के सनक्षन के लिए हुआ था 1985 में मौन्ट्रियल सम्मेलन 1987 में हुआ था यह भी आपका कुश्चन पूछा जाता है कि कौन सा सम्मेलन किस से संबंदित है तो ओजन परत के सनक्षन से संबंदित है और इसी में य जाता और 1992 में हुआ था तो यह आप ध्यान में रखिएगा नेश्ट है नेरोबी सम्मेलन यह उतने इंपॉर्टेंट नहीं है कोईटा सम्मेलन कोईटो सम्मेलन जो इंपॉर्टेंट है जिसको प्रित्वी 5 सम्मेलन भी कहते हैं ग्रीन हाउस के सो के पैचान तता हुमंड नेश्ट हम ड़ंगा जाते है यह नीचे के इतने इंपॉर्टेंट नहीं है कोपेंट हेगन सम्मेलन कोपेंगन सम्मेलन जो है यह कम कारवन अर्थ वैस्ता की परकर्बन करना था और 2009 में हुआ था कानकुन सम्मेलन भी इंपॉर्टेंट हे ता हरीज जल्वाइ्व कोस ग् जो स्पेन मेडरिट में जो ये करेंट अफिर के कुश्चन बन जाते हैं 2019 में जो हुआ है जलवाई प्रेशन से जूज रहे देशे की मदद के लिए है तो ये इंपोर्टन सम्मेलन है कि इसको आपको ध्यान में रखना होगा और इसको आप दो से तीन बार चार्ट के माधिय जरूर देखें नेश्ट आ जाते हैं हम लोग फिजिक्स में हम लोग आज जो है आपका इलेक्ट्रिक करेंट को पढ़ेंगे विधुत धारा क्या होती ये इलेक्ट्रिक करेंट इसको हम लोग जानने की कोसिस करेंगे तो आईए समझते हैं तो हैलोजन लेंप का तंतु कि मिस्र धातु से रिर्मित होता है हलोजन लेंप का तंतु यानि फाइवर मिस्र धातु यानि एलोई तो किस से बना होता है हलोजन का तो ये टंगस्टन तता सोडियम से बना होता है नेश्ट है एक किलो वाट का मान कितना होता है 3.6 इंटू 10 का पाउर में 6 जूल होता है ज हजार से पचीस सो डिग्री सेंटेग्रेड होता है बिजली के बल्ब की तुलना में फ्लोरेसेंट ट्यूब विधूत उर्जा का प्रकास उर्जा में अधिक मातरा में परिवतन करता है फ्लोरेसेंट ट्यूब जो होता है वा एलेक्ट्रिकल एनरजी को आपका लाइट वाले तार की क्या विसेस्ता होती है तो यहाँ फ्यूज में जो तार होता हुआ उच पतिरोदक और निम्ड गलनांग यानि हाई रेजिस्टेंस होता है इसका बहुत जादा और निम्ड गलनांग इसका लो मेल्टिंग पॉइंट होता है लो क्योंकि अगर गलेंगे नहीं त यह याद रखेगा पतिरोदक उच होता है नेश्ट है विद्धूद बल्ब की तन्तु किस धातू से निम्मित होती है किस मैटल से होती है तो टंगश्टन से होती है इस्टोरेज बैटरी को चार्ज करने है तो किस धारा क्या सकता है इन्वर्टर से जो आप बैटरी को चा जैसे बैटरी inverter से यह आपका विद्ध तारा बैटरी मेंकर डार्कुर है यानवो गएनये लेक्ट्रिकल इनर्जी निष्ट है कंज पर कायर करने पर विद्ध चल जाते हैं आपका वोल्टेज कम है या बहुत जादा है क्योंकि विद्धुद्धारा खिसते हैं जो वोल्टेज के परतिलो मानुपाती होता है इनवर्सली प्रोपेस्टन होता है यह आपको याद रखना होगा ध्यान रखिएगा तर्वाइन एहों डाइनमों से बिजली को प्राप्त करने में उर्जा के किस रूप को विद्धुद्धारा में परवितित किया जाता है तो तर्वाइन या टाइमों को याद रखिएगा विद्धु तूर्जा में पर्वित्रित किया जाता है mechanical energy into electrical energy घरों में सुरक्षित विद्धु सप्लाई safe power supply के लिए उप्योग में लाया जाने वाला फ्यूजतार निम्न गल्म नांक वाली धातों से निर्मित होते हैं विद्धु धारा के voltage को नियंत्रित करने के लिए voltage को control करने के लिए ही transformer होते है परतियावति धारा को दिश्ट धारा में पर्वित्यत करने वाले यंत्र को क्या कहते हैं यानि परतियावति धारा means AC current alternating current को direct current में जो transfer कर देता है उसको हम लोग रेक्टिफायर कहते हैं थोड़े मुझे English के term यूज करने पर रहे friend तो आप लोग हिंदी मेडिय मौले इसको adjust कर लिजेगा विद्धु बल्ब के भीतर कौन सी gas भरी होती है तो आरगन आपका भरी होती है ये याद रखना होगा इलेक्टिफल जो बल्ब है उसके अंदर आरगन गेस भरी होती है नेश्ट उपर आजाते हैं मानो सरीर में सुस्क में विद्धु पतिरोध कितना होता है तो मानो सरीर में जो आपका इलेक्टिकल रेजिस्टेंस होता है 10 कपाव में 6 Ohm होता है ओम जो होता है तो पतिरोध का ये रेजिटेंस का ऐसा ही मातरक आपका ओम होता है नेश्ठ है समानिता ट्यूब लाइट में कौन सी गेज भरी जाती है तो आरगन के साथ पारा भेपर आरगन के साथ मरक्यूरी हजी जो होता है पारा यानि हजी वह भरा जाता है परती दीप बल्ब यानि फ्लोरेसेंट बल्ब में कौन सी गेस भरी होती है तो मरकरी और नियोन विद्धु चलगता की दिश्टी से सरवादिक सुचालक धातु कौन सा है यानि चांदी है विद्धु चलगता यानि एलेक्टर कंड़क्टर चांदी जो होता है वह सरवादिक सुचालक गूड कंड़क्टर होता है आपका इलेक्ट्रिक का लेकिन इसका इसलिए उप्योग नहीं करते है क्योंकि चांदी काफी महंगा होता है काफी कोश्टली होता है इसलिए उसके स्थान पर हम लोग कॉपर यूज करते हैं हाला कि कॉपर भी महंगा ही होता है लेकिन चांदी के कंपेर में कम Next है प्रित्वी के विभाव को सुनने माना जाता है क्योंकि प्रित्वी से कोई आवेश लेने या देने पर इसके विभाव में कोई परवितन नहीं होता है विभाव यानि पोटेंसियल तो पित्वी के पोटेंसियल को सुन ये 0 माना जाता है क्योंकि आवेस लेने यानि चार्ज का लेने या देने से इसके पोटेंसियल में कोई परवितन नहीं होता है आर पतिरोध वाले आर रेजिस्टेंस वाले एक तार को पिगला कर उसकी आधी लंबाई के तार में अगर ढाला जाता है तो तार का नया पतिरोध नया रेजिस्टेंस क्या होगा तो वन वाई फोर हो जाता है आधी लंबाई अगर पिगला दिजेगा तो वन वाई आर वन व किया जाता है ये ऎम can say याद है आपको याद रखना होगा विभाव यानि परवाज़ क्या निधारित करता है तो आवेस के परवह की दीता यानी किस डैरेक्शन में जा रहा है रहा वह आपका कि नीष्ट है किसी चालग क किसी चालग तार के पतिरोत पर ताकमान का बढ़ाने से क्या परभाव पढ़ता है अगर किसी चालक के तार का रिष्टेंस बढ़ा देंगे तो उसका चालक का भी रिष्टेंस बढ़ जाता है स्वेथ परकास वाइट लाइट को नली में कैसे उत्पन किया जाता है तो तंतु को फाइवर को गरम करके विधुत उर्जा को यांत्री उर्जा में परिद्द करने वाले युक्ति कौन सी होती है तो विधुत मोटर होती है आप मोटर चलाते हैं जाके आप स्टार्टर को चलाते हैं तो उसमें इलेक्टिकल इनर्जी जो है आपका मेकेनिकल इनर्जी में कन्वर्ट हो जाती है नेस्ट विद्धूतिय चुमे के प्रेरन इलक्ट्रो मेगनेटिक जो आपका प्रेरन जो आपका सिधान्त है पराधारिक युक्ति के दो उधारन कौन से है तो डाइनमो और मोटर इलक्ट्रो मेगनेट आपके सिधान्त पर डाइनमो एवं मोटर नेस्ट है परतिया कुछ देारे के लिए आमिटर के लिए आमेटर विभांतर का मात्रक है संहीilly मात्रक वोल्ट होता है और धारा का एंपियर यह यह याद आपको रखना होगा प्रतियावात धारा का जो जाता अमिटर मेटर से और विवातर को जो मापा जाता है volt meter से और धारा का अपका mpher होता है और विवातर का मातरग वोल्ट होता है निश्ड अतिचालक यानि supr conductor का पतिरोद कितना होता है residence तो लगबग 0 होता है बात करेंते अतिचालक क्या होता है तो ऐसा पदार्त या ऐसा सफिटांसेज या मैटल धातू जिनमें एक निष्चित तापमान पर पतिरोद रेश्टेंस को बहुत कमान जो है बहुत तेजी से घड़ते हुए सुन हो जाता है उनको अति चालक super conductor कहता है general होता क्या जिरो डिगरी Kelvin पर पतीरोध सुनने हो जाता है। यह आप ध्यान में रखेगा और जिरो डिगरी को आप convert कर सकते हैं. ईस तढ़ीत चालकenn लाइटिंग कंडुक्टर बनानी के लिए किस धातु का परियुकिया जाता है। तड़ी तचल्रक जो आपकी बड़े बड़े बिल्दिंग के उपर लगाया जाते हैं तो कौपर के बने होते हैं ताब आके विधुद्धारा में निष्ट है आप अपने डेली लाइप में भी इसको देख सकते हैं निष्ट है अब हम लोग केमेस्ट्री के आते हैं रासाइनिक अभिकरिया यह हम गैसिस जो समिकरने केमिकल रेक्सेन एन गैसिस लॉज जो है इसको देखते हैं तो रासाइनिक अविकिरिया जल का भाप में बदलना किस परकार का अब रासाइनिक अविकिरिया में आपके कुछ बहुतिक परिवतन होते हैं और रासाइनिक परिवतन होते हैं बहुतिक परिवतन वे होते हैं जिनको आप पुना अस्थापित कर सकते हैं रासाइनिक परिव त bogus a Few Vineyard को पकलने की प्रीजर यह तो यह सब्लीमेशन हो जाते हैं उन्हें सब्लीमेशन कहते है चैसे आप का आप घर में कपूर की गोली होते हैं आप रखे रहते हैं देखिए उड़ जाते हैं नेप्थिलीन की गोली जो कीड़े कोड़े को मानने के लिए आप आपके अलमीरा में रखते हैं कपड़े में रखते हैं तो कपूर नेप्थिलीन इसके साथ साथ अमोनियम कोल्राइट भी आपका उर्ध पातन होता है, सब्लीमेशन होता है, और एंथरासीन, मक्छरों को मानने के लिए जो यूप यूग होता है, ये सारे सब्लीमेशन, उर्ध पातन की उधारन है, नेश्ट है, अधिक उचाई वाले अस्थानों पर पानी 100 डिग्री सेल्सियस के नीचे के अधिक उबनने लगता है, लेकिन बहुत उच्छे उस थान पर क्या होता है, कि 100 डिग्री से नीचे भी उबनने लगते है, इसका मेन कारण है कि एट्मोस्पेरिक फ्रेसर जो है, वाले वाले अधिक उबनने लगता है, नेश्ट, असुद्यों के कारण, इंप्रियोर्टी और उसमें अगर आप चावल डाल देते हैं, तो देखे पानी थोड़ी और देर तक उबलेगी, यानि आप उसमें चावल जोटा रहे हैं, एक तरह से इंप्योरिटी है, तो पानी को बलने में और टाइम लगेगा, इसलिए उसका पॉइलिंग और बढ़ जाएगा, नेश लाजरी पढ़ रहा हैं, तो उसमें जाके आप मेरे इस चैप्टर को देख सकते है कुलाइडी विलियन क्या होता है, तो कोहरे में कون सा कुलाइडी तंतर पे यूग होता है, तो गैस में द्रव, तो क्यूँकि कोहरा जो होता है, आपका गैस में द्रव कहने का वायू जित सक्कर के घोल का तापमान बढ़ाने से सक्कर की विलेता पर क्या परभाव पड़ेगा यानि सॉलेबिलेटी पर विलेता बढ़ जाएगी नमक मिस्रित कपूर को किस प्रकास सुद्ध किया जा सकता है उर्दो पातन सब्लिमेशन द्वारा जलव घटन में उर्जा किस रूप में उत्पन होती उस्मा के रूप में आपका हीट के रूप में जलव घटन यानि water का electrolysis पानी में चीनी का खुलना किसका उधारन है तो भौतिक प्रवितन, physical changes का उधारन है नेश्ट है किसी मिसरन से ठोस विले को प्रिथक करने की विधी क्रिष्टिली करन कहलाती है मिसरन को अलग करने की अलग-अलग विधी है नेश्ट है, पायस किस प्रकार का collide होता है द्रौ में, liquid में, liquid होता है ऐअट अईउडीन और potassium collide के मिसरन को इस प्रकार प्रिथिक किया जाता है तो अर्धबातन के विले किया जाता है नेश्ट बोइल्स का नियम किस इस्थिती में लागू होता है वोल्स लौ जो होता है या जब temperature constant रहता है तब आपकाudoix का नियम जो है लागू होता है और वोल्स का लौ कहता है कि किसी gas का दाब यह हम आईतन जो है वाँ, आपके जब ग्यार्ड दाब से संब़न देत होता इसके अनुसार यानि constant temperature पर ग्यारिक का आइपन कनए होता है यह ध्यान रखेगा जब temperature constant रहता है तब तो boiling यानि आपका boiling यानि उबलना तो यहाँ ताप को हम लोग constant रखेंगे Next है समान ताप यह उन दाप पर गैसो के समान आयतन में अनुव की संक्या समान होती है यानियम किस वेज्ञानिक ने पतिपादित किया था तो यह वो गैट्रो द्वारा किया गया था नेश्ट है आदर्स गैसो की उर्जा उनकी किस इस्थिती पर आधारित है ताप मान पर गैस आदर्स वेभार से विचलंग क्यों पतिशित करते हैं तो उनके अनुव के मद आकर्षन बल लगने के कारण दहन किस परकार की अविक्रिया है तो ऑक्सीकरन अविक्रिया है अब यह ऑक्सीकरन या उक्सीडाइजेशन क्या होता है तो इसमें होता क्या है, इस अविक्रिया में, Oxidation या Oxygen में क्या हमें, O2 का Oxygen का सैयोग या Hydrogen का त्याग होता है, बस इतना ही जानिए, क्योंकि अगर मैं पूरा समझाने लगूं, तो विडियो काफी लंबे हो जाएगी, तो Oxygen में Oxygen का सैयोग जूडते हैं, या Hydrogen का गैस के आदर सुविवार से विचलन क्यों परदिसित करते हैं यह हो गया, इस्थिरताप पर गैस परसारित करने पर गैस पर क्या परभाब पड़ेगा तो उसका दाप घट जाता है, नेश्थिरताप किस नियम का परिनाम है, तो यह है आपका चाल्स के नियम जिसमें टेंप पर दिस्थित करते हैं, और पी आपका प्रेसर हो जाता है, भी वॉल्यूम हो जाता है, न आपका कॉंस्टिंट हो जाता है, निफद है, आदर सुगस, आइडियल गैस की उरजा किस पर निवर करती है, तो गैस के मोलू की संक्या पर आइडियल गैस होती है, किरिया जो होती है याद रिखिएगा दूर्स से जंबंदित है अब बहुत एक निश्ची तापमान पर करके अचानक उसको ठंडा कर लिया जाता है नेश्ट है रोटी तथा गरम गैसों के गुबारों की का फुलना किस गैस ये वेवार रूप में दरसाते तो चाल्स के निय सेंटर्गेट कहते हैं इससे नीचे ताप नहीं होता है माइनस टू सेवेंटी तरह एफसलोट जीरो टेंपरेचर परम सुने ताप को कहते हैं नेश्ट है इस तीर ताप पर किसी गैस का दाप तीन गुना कर देने पर उसका आयतन क्या हो जाएगा तो या जो हो जाएगा तीरा हो जाएगा ये भी आपका बढ़ जाएगा नेश्ट है एक गैस का वास्प घनत 14 है उसके अनुभार कितना होगा ये नेश्ट है बादल इसका किसका कुलाइडी परिच्छे परन है तो वायू के परिच्छे पर माधियम में जल बिंदू का नेश्ट है पानी में इसका किसी कोलाइडी परिच्छा आप नेश्ट है यह मदाव एनटिपी चे है अब आ सब रहे हैं मतलब आईए देखते हैं तो 0 degree centigrade या 273 Kelvin ताप को समाने ताप और 760 mm दाप को समाने दाप कहा जाता है नेश्ट है किसी गेस का विसरन गती diffusion speed तथा उसके अनुभार में क्या संबंध होता है तो गेस की विसरन गती उसके अनुभार के वर्ग मूल के square rate के व्यक्त कुर्मान उपाती inversionally proportional होता है नेश्ट है क्रोमेटोग्राफी तकनीक का परियोग एक मिसरन से पदार्थ को प्रितिक करने के लिए किया जाता है मिसरन से पदार्थ को प्रितिक करने की अलग-अलग विदी है जैसे हांस से चुनकर आप मिसरन या मिक्चर खा रहे हैं तो उस मिक्चर से आप बदाम को अलग कर सकते है चना को अलग कर सकते है उसी परकार क्रोमेटोग्राफी भी एक मिसरन से पतात को अलग करने की विदी है या रंग पेंडिर्वध करती है क्रोमो यानि रंग से होता है किसका कितना रंग है नेश्ट है अब हमनों बाइलोजी में आज हमनों पाचन तंत्र डाइजेस्टिव सिस्टम को पढ़ेंगे कि पाचन तंत्र में कौन-कौन से डाइजेस्टिव सिस्टम है जो हमारे भोजन को पचाते हैं आईए देखते हैं तो लार किसके पाचन में सहायक होता है तो स्टार्ज के पाचन में नेश्टे वसा का पाचन करने वाले वसा का पाचन करने वाले लाइपेज नामक एंजाइम किस अंग द्वारा स्रावित होता है तो यक्रित लिवर दोरा लाइपेश दोरा वसा के जली अपगटन एक्ट्रोलाइसिस वाडर का के पचात क्या प्राप्त होता है वसीय अमल और गिलिसरॉल कौन सा पाचक हार्मोन छोटी आथ स्मॉल इंटेस्टाइन से स्रावित होता है तो हर्मोन सिक्रेटिन जो हता है सिक्रेटिन ये छोटी आथ से स्रावित होता है यानि निकलता है नेश्ट है पीत का संचेन कहां होता है पीत यानि बाइल का संचेन कहां स्टोर होता है तो गॉल ब्लाडर में पीत का संचेन होता है नेश्ट है पीत यानि बाइल का रिमान य में होता है या रखे का स्टूर आपके पीट करिमान यक रित नहीं और याん ceux को से अमल में तोर कर पाचन में सहयता करता है कि फ्रोटीन का पूर्ण होता है तो आतमें ही 295 पृटलibly अमासे की भीति से कौन सा हर्मोन सरावित होता है तो गैस्ट्रिन जो होता है आपका होता है और अमासे में S.C.L. नमक एसीड होता है नेश्ट है लार का टाइलिन एंजाइम किस माध्यम में किरियासिल होता है तो हलके अमली माध्यम में लार होता है नेश्ट है अमासे यानि स्टोमच की दिवार का पेशिय संकुचन यानि मस्कूलर कॉंट्रेक्शन क्या कहलाता है कर्मा कुचन कहलाता है नेश्ट है पाचन तंद्र के किस रस में कोलोस्ट्रोल पाए जाता है कोलोस्ट्रोल पाचन तंद्र के किस भाग में तो पीत में यानि बाईल में पाए जाता है कार्बो हाइडरेट किस रूप में सरीर में संग्रियत होता है गलाइकोजन के रूप में या रहता है कुश्चन अक्सर पुछे जाती है अमासे में भोजन के जवानों को कौन नश्ट कर देता है तो SCL अम तो जो भी बैक्टिरिया होते हमारे भोजन में तो उसको SCL एसिड जो है वा नश्ट कर देता है मानोज सरीर की किस सरक्चना में क्रीमी रूप परिसेसिका यानि भर्मी फॉर्म एपेंडिक्स पाई जाती है तो बड़ी आंत में मानोज सरीर का वा अंग जो आपका गलाइकोजन के रूप में कार्बो हाइडोट का भंडारन करता है तो वा है आपका यक्रित लीवर एक अस्तंधारी में सबसे बड़ी गरंती कौन होती है तो यक्रित होती है यह आपको ध्यान में रखेगा सबसे बड़ा गरंती यानि ग्लैंड कौन सा होता है तो यक्रित होता है लेकिन अगर कुश्चन अलग-अलग पुछता है इंडो स्टाइन में कौन सा है अंतरसावी गरंती कौन है तो इस पे आप थोड़े ध्यान रखिएगा नेश्ट है मानो सरी की दूसरे सबसे बड़ी गरंती कौन सी है तो अगना से है जैसे मैंने अभी आपको बताया लार का पिएच मान कितना होता है 6.8 होता है पिएच मतलब पिएच का जो फुल फॉर्म होता है आप ध्यान रख लिजए कि पोटेंसियल आफ हाइड्रोजन या पावर आफ हाइड्रोजन होता है पिएच pH क्या होता है तो जीरो से लेके आपका ये आपका जीरो से लेके यहां से जीरो से लेके चौदा तक आपका मान होता है अब बेच में साथ होता है तो साथ से लेके चौदा तक जो pH मान होता है तो उसको बेच कहते है च्छार कहते है और जिनका वैलू साथ से कम होता है जीरो स साथ से कम होता है तो उसको हम लोग एसेडिक कहते हैं अमलिय कहते हैं और पानी का जो पी एच मान है साथ है इसलिए पानी जो है जल जो है नीटरल है ये ध्यान रखेगा नेश्ट है पिलिया से कौन सा अंग परभावित होता है तो यकरित जोंडिस से यकरित लिवर नेश्ट है पाचन किरिया के समय आहर नल में इस्टार्ज का अंतिम उत्पात क्या है गुलकोज है काड मचली की यकरित तेल में कौन सा विटामिन पचूर मातरा में पाया जाता है विटामिन A लेंगर हैस की दिपिकाओं में किस अंग में उपस्तित होता है तो अगनासे में पेन किरियाज में मानुसरी के किस एक अंग से हार्मोन के साथ साथ पाचक एंजाइमों का भी सरावन होता है तो अगनासे पेन किरियाज से निष्ट है जठर गरंती gastric gland किस अंग में पाई जाती है तो अमासे में जठर गरंती आपका अमासे में नेश्ट है यक्रित द्वारा किस प्रोटीन का संसलेशन एम संगरा यक्रित लीवर द्वारा किया जाता है तो फाइबरो नोजन एम प्रो थॉम्बीन में यक्रित में उपस्थित कौन सा पदारत मानोशरी में रखत को जमने से रोखता है लीवर में प्रोटी तो हिपरिन नामक जो पदारत है अक्रिन को लम्बे समय तक उप्वारा फास्टिंग रखने का सरवादिक परभाव सरी के किस अंग पर परभाव पड़ता है तो कीडिनी पर वीकर पर परभाव पड़ता है ज्यादा देर तक उपवास रखते हैं तो नेश्ट है मानो सरी में पाचन का धिकांस भाग किस अंग में होता है तो छोटी आंथ स्मॉल इंटेस्टाइन में होता है नेश्ट है मानो स सीशू के जर्म लेने के छे महने पचात दात निकलना प्रारम हो जाता है किस अंग के द्वारा रक्त से यूरिया प्रिथिक किया जाता है तो किडिनी के द्वारा यूरिया को अलग किया जाता है निष्ट है इंसुलीन में कौन सी धात उपस्तित होती है तो जस्ता होती है औ और अगना से इंसुलीन सरावित होती है नेश्ट है मानो सीसुओं में सौरपतम मधिवती इंसाइजर दात निकलता है सेंट्रल इंसाइजर अब हम लोग आज जो देखने जा रहे हैं तो आज से हम लोगा मुगल वन्स हाला की सरन जो है इनको कल बोले थे लेकिन कल अब दक्षिन भारत का जो आपके भक्तियां दोलों का प्रतात है तो वो छुट गिया था तो आज हम लोगा मुगल वन्स को देखेंगे मुगल वन्स मुगल इंपायर जो है उसकी अस्थापना पंदरह सो चबबीस इसवी में हुई थी और 1857 तक इस वन्स के सासक रहे थे और सबसे अंतिम सासक चुथे आपके मुगल वन्स के ये थे बहादूर साज जफर जो की 1857 की करांटे में महपुन भूमिका निभाय थे उनको नेता चुल लिया गया था तो आईए देखते हैं मुगल वन्स के सासक तो मुगल वन्स में जो मुखिता जो छे सासक थे वे थे वे थे आपके बाबर याद रखेगा इसको करम वाइस आपको मिलान करने के लिए दिया जाता है तो बाबर, हिमायू, अकबर, जहंगीर, साजहां और अरंगेव ये छे आपके महत्पून सासक थे अगे और इनके मकबरे दिया गया है तो बाबर का जो मकबरہ था वा आपका आगरा, पहले आगरा में था बात मिं उसको काबुल ले जाया गया हिमायू का मगबरा दिल्ली में है आपका अकबर का सिकंदरा फतेपूर सिक्री के बाद है सिकंदरा वहीं है आगरा में जहांगीर का लहौर सहदरा एक जगह है लहौर में वहां है आपका जहांगीर का सा जहां का आगरा में यमुना निदी के टटपस आ जहां का है और औरंग जेब का जो मगबरा है औरंगाबाद दौलताबाद में इस थी थे ये ध्यार में रखेगा अब मुगल वन्स के सासक किसके वनसस थे इसको समझते तो मुगल वन्स के जो थे वे तैमूर के वनसस थे तैमूर के वे पाँचवे वनसस थे पीता की और से ये तैमूर के वनसस थे तता अगर माता की और से ये अफगानों के वनसस थे ये आप ध्यान में रखेगा चलिए फ्रेंड तो हम लोग इसको सुरू करते हैं तो बाबर का देख लिए यहां जो वनसच का दिखाए गया है तैमूर की वनसच थे बाबर का पूरा नाम जहरुद्दिन मुहमद बाबर था उसके बाद हुमायू आ जाते उनके बेटे फिर अकबर चलालुद्दिन मुहमद अकबर के नाम उनका नाम था उसके बाद चार बेटे थे जिसमें औरंग्जेब सहसुजा मुराद बगस तता दारा सिको था तो उपणिस cant का जो आपको डारा सिको द्वारा ही अनुवात किया गिया है उसके बाद औरंग्जेब के बाद आपके आज़म सरह स्थे उसके बाद आ जाते हैं अजीब मुसान रभी मुसान जहांदर सा ये उत्तरवती मुगलकाल हैं कि बात के जो मुगलकाल के सा सकते वे थे उनमें आपका सबसे इंपॉर्टन्ट आ जाता है आपका जहादर सा फिर फरकुस यार ये याद रखेगा इन से कोश्चन जरूर पू तो ये चार्ट को आप एक बार अच्छे से समझे लिजे और लास्ट में जो आपका बाहदू सा जफर जिनको अठासो सान्टावन की करांती किसमें अंग्रेजो दुआरा जो है रंगून निर्वासित कर दिया गिया था बेज़ दिया गिया था तो इस चार्ट को आप अच्छे से समझेगा चार्ट के माधियम से चलिए नेश्ट है मधिक आलिम भारत के मुगल सासक मुलता कौन थे तो वे चक्ताई तूर्क थे जैसा मैंने बताया कि मुगल जो थे तूर्क के वनसस थे भारत में मुगल सासन अस्थापित करने के पच्छा जहां जहिरुदि जो मद्धेशिया उजबेगिस्तान में है वरतमान में वहां के निवाती थें बाबर अपने पीता के पक्ष से तैमूर का वंसर था जबकि माता के पक्ष से चंगेज खां मंगोलो का था सौरी फ्रेंड थोड़ा मैं सौरी फ्रेंड कहना चाहता हूं कि कोई मैंने कह दिया थ उसने मेदरी राय पर आक्रमन किया बाबर द्वारा चार लड़ाई लड़ा गया था उसमें खानवा का जो यूद हुआ था बाबर का आपका 1527 में राना सांगा और बाबर के बीच तो यहां से बाबर की स्थिती और मजबूत हो जाती है ऐसा एक ट्रिक है कि बाबर पानी पिया खाना खाया चंदा दिया घर गया यानि पानी पत का यूद फिर खाना खाया खानवा का यूद फिर चंदा दिया यानि चंदेरी का यूद और घर गया यानि घागरा का यूद 1526 27 28 24 यूद हुए थे यह आपको ध्यान रखना होगा निश्ठ है आधुनिक भारत में ब्रेस का विकास इसको समझते हैं तो भारत का पथम समचार पत्र बंगाल गजट किस वर्स प्रकासित किया गया था तो यह आपका भारत का पथम समचार पत्र जो था बंगाल गजट 1780 स्वि में हिक्की जुआरा जिम Peace Finds हिक्की के दोरा किया गया था important question है वरना किलोर पेस एक्ट किस वाइसराय के समय पारित किया गया था तो ये लॉर्ड लिटन के द्वारे किया गया था काफी विवाधित था प्रेस पे परतिबंद लगा दिया गया था इस एक्ट के द्वारा वाइसराय थे लॉर्ड लिटन 1886 में समपादित ग्यान परदयायनी पत्रिका का संस्थापक यानि फाउंडर कौन थे तो नवीन चंदर राय थे भारत में सौरपथम प्रेस सेंसर्शिप किसने लागू की थी सौरपथम किये थे तो लॉर्ड वेली जली किये थे ये वही लॉर्ड वेली जली है जिनसे टीपू का आमना सामना हुआ था नेश्ट है अलहिलाल अलबलाग नामक पत्रिकाएं किसके दोरा प्रकासित की गए थी मुलाना अबूल कलाम आजात के दोरा अम्रित पजार पत्रिका की अस्थापना किसने की सिसिर कुमार घोस राम चंदर चटर जी दोरा बंगाली भासा में संपादित मौडन रिवी उपत्रिका कहां से प्रकासित होती है कलकत्ता से 1878 का वरना कुलर प्रेस एक्ट लॉर्ड रिपन ने 1882 में रद कर दिया गया रिपन को प्रेस का मुक्ति दाता भी कहा जाता है और रिपन को इसके साथ सज्जन रिपन भी कहते हैं भारतिये वाइसरों में या काफी आपका लोग प्रिये वाइसरा है या था निश्ठ है पत्रकार के करतवे का निर्वन करते हुए जेल जाने वाले परतम भारतिये कौन थे तो बाल गंगधार तिलग ये अपने मासिक पत्रिका निकालते थे आपका मराठा और केसरी मराठा जो थी आपका इंगलिस भासा में तथा केसरी जो थी आपका मराठा भासा में निकलते थी ये ध्यान में रखना होगा एक सब्ताहिक के रूप में यंग इंडिया का सुभारम किस ने किया तो ये होम रूल पाटी द्वारा यंग इंडिया का किया गया था और अगर कोश्चन आ जाता है नीव इंडिया तो महात्मा गांदी की द्वारा भारतियों द्वारा अंग्रेजी भासा में परकासित पर्थम समचार पत्र इंग्लिस में जो निकाला था तो हिंदू पेट्रियोड था अमेरिका में फिरी हिंदुस्तान अगबार किस ने परारम किया था तारक नाथ तास कानपूर से परकासित परताप समचार पत्र के माठियम से विजये सिंग पतिक ने बिजूलिया अंदोलन को पूरे भारत में चर्चा कवे से बना दिया तो जो परताफ समचार पतरचा जो कानपूर से परकासित होता था विजे सिंग इसके संस्थापक थे ने बिजोलिया अंदोलन को पूरे भारत में चर्चा कविसे बना दिये थे नेश्ट है फारसी सबताहिक मिरातुल अकबार किसके द्वारा लिखे गई है तो ये आपका परकासित होती थी राजा राम मौन राह भारतिये आदुनिक भारत के अग्रदूत माने जाते हैं ये नेश्ट है रॉबर्ट नाइट ने कलकत्ता से वर्स 1878 इसमें अंग्रेची भासा की किस पत्रिका का संपादन किया था तो इस्टेट्समें अभी भी आती है ये पत्रिका नेश्ट है वर्स 1861 में इंडियन मीरर नामक अखबार का परकासर कहां से होता था कलकत्ता से होता था कलकत्ता उस समें केंदर था आपका नेश्टे बहिस्कृत भारत पति का किस से संबंदी थी तो भीम राओं अमबेत कर थे नेश्टे हरीजन पतिरिका का प्रारम करता कौन थे तो महात्मा गांदी थे आप ये दोनों में कन्फ्यूज मत किजिएगा बच्चे यहां अक्सर कन्फ्यूज कर जाते हैं तो हरीजन जो हैं आपका महात्मा गांदी और बहिस्कृत भारत आपका भीम राओं अमबेत कर लिटन दोरा वर्ना कुलर प्रेस एक्ट पारित कर किस वर्स भारतिय समचारपत पर परतिबंद लगा दिये गया किस कारे के लिए पर सित्ता उदारवादियों की निती का परचार उग्रवादी और उदारवादी जो दो थें आपके कॉंग्रेस में इनमें हमेशा ठकराओ की स्थिति बनी रहती थी निष्ट है अंग्रेजी साफताहिक पतर वंदे मातरं के साथ किस का समबन्ध है अरविन्द घोस का समबन्ध है निष्ट है किस पत्रिका ने वर्नाकुलर स्पेस एक्ट 888 का समर्थन किया था तो पॉइनियर समचार पत्र ने समर्थन किया था नील आंदोलन का समर्थन करने वाली पत्रिका हिंदू पेट्रियोट के संपादक हरिश्चन मुखरजी थे सवधे स्वाहिनी नामक पत्रिका के संपादक कोन थे के राम कि पिल ले थे अंग्रेजी समचार पत्र इंडिपेंडन्ट किसके द्वारा प्रारम किया था तो मोतिलाल नहरू द्वारा इंडिपेंडन्ट का संपादन किया था नेश्ट है माराथी भासा की पत्रिका केसरी के संभादक कौन थे तो बाल गंगधा तिलक थे ये आपको ध्यान में रखना होगा जैसे मैंने बताया कि केसरी और माराथी आपका केसरी और माराथा दो जो आपकी पत्रिका थे वे बाल गंगधा तिलक द्वारा निकाला जाता था इंडियन ने इसनन अकबार का परकासन कहां से होता था तो पटना से होता था ये आपके लिए important fact हो जाते हैं Congress के पर्थम अधिवेशन के समाप्त होने के एक सब्ता बाद कलकत्ता के समाचार पत्र दा इंडियन मिरेर ने लिखा बंबई में आयुजेद पर्थम राष्टिय कॉंग्रेस भारत में बिटीज सासन के इतिहास में एक महत्पून अथियाए जोडती है नेश्ट है नीचे के पॉइंट की अंग्रियाजी समचार पत्र लीडर का समपादन लीडर का समपादन मदन महनमालवे ने अभूद पत्रिकास के पश्चात किया था तो याद रखेगा लीडर का समपादन मदन महनमालवे द्वारा अब लाश्ट हम लोग के आज क्या आ जाते हैं एकनॉमिक्स भातिय अर्थ वेस्ता में तो आज के जो टॉपिक है वह कर्द सरचना टैक्स का कैसा इस्ट्रक्चर होता है इसको हम लोग देखेंगे जैसे अलग-अलग टैक्स होते हैं तो इसको हम लोग समझते हैं तो नागरिकों को विभिन परकार की सेवाएं एवं सुविधा परदान करने के बदले सरकार द्वार नागरिकों से जो सुल्क लिए आ जाता है उसे हम लोग कर यानि टैक्स कहते हैं हम लोग को जो सरकार सुविधा दे रहे हैं तो उसके बदले में हम लोग से tax लेते हैं भारत में आयकर सुरपतम कब लगाये गया तो 24 जुलाई 1860 को income tax लगाये गया था इसलिए भारत में परतेक वर्स 24 जुलाई को आयकर दिवर्स income tax day मनाये जाता है 24 जुलाई को निश्ठ है भारत सरकार भारत सरकार के आयकर तीन सबसे बड़े स्रोथ भारत सरकार के आयकर जो सबसे बड़ा तीन स्रोथ है वह है वस्तु एम सेवा कर goods and service tax नीगम कर आपका corporate tax तता आयकर income tax है तो इसको आप याद रखिएगा करम वाई सबसे ज़्यादा वस्तु एम सेवा कर द्वारा 23% आपका उसके बाद नीगम कर द्वारा 19% आपका उनके आयकर स्रोथ है तता आयकर द्वारा 16% है नेश्ठ है सरकारी वेवे को नियंतरित करने वाला मंतराले कौन सा है तो वित मंतराले finance minister है नेश्ठ है कृसी आयकर सबसे पहले कहां और कब लगाए गया था तो बिहार में लगाए गया था या 1938 इसवी में आईकर अगरी कलचर पर जो tax लगाया गया था income tax सराप पर उतपात कर एक्साइज डूटी उतपात कर जो उतपातन पर जो लगाया जाता टेक्स पर आपकी दुकाने खुली तो 50% तक उसके दाम में बढ़ोतीर कर दी गई लेकिन लोग लेने वाले पीछे नहीं थे चलिए संसोधित मुलिवर्दित कर का संबंद किस से है तो उत्पात कर से है रिवाइट वेलू एड़ेटर उत्पात कर से है किसी कर के लगाई जाने के पश्चात इसका वास्तविक भुगतान जीस बिंदू पर होता है क्या कहलाता है तो इंपेक्ट ऑप्टेक्स का रागात कहलाता है नेश्ट है भारत में सबसे पहले मुलिवर्दित कर भैलू एड़ेक्टेक्स लागू करने वाला राज कौन सा है हरियाना नेश्ट है भारत सरकार के बजट में नियुम्तम वेकल पिकर मैट का समावेस कप किया गया था 1996-97 में किया गया था सरकार ने आर्थिक विकास निवेस तता रोजगार सिरिजन को बढ़ावा देने के उद्देश से से शेप्टमबर 2019 में कमपनियों के लिए निगम करकी अधार 30-30% से गटा के 22% कर दिया है इसके अतरिक इन कमपनियों को नियुम्तम वेकल पिकर मैट में भी छूड़ दे गई है यानि रोजगार सिरिजन रोजगार बढ़ाने के लिए क्या किया गया है 2019 में corporate tax की जो दर 30% थी उसको अपकम करके 22% कर दिया गया है ये ध्यान रखिएगा आप लोग क्योंकि ये current का question बन जाता है नेश्ट है आपके वितायोग, 24 वे वितायोग ने अपनी रिपोर्ट में वर्ष 2015-20 के दोरान कितने परतिसत की समानता GDP समवेद्धर का अनुमान लगाया है तो 13.5% का आपका अनुमान लगाया है जो की बहुत ही मुश्किल है और बात कर लेते हैं वितायोग की तो समविधान के अनुचेद 280 में वितायोग का प्रावधान है और वितायोग की नियुक्ति आपकी राष्टपति के तुवारा की जाती है इस तरफ के पॉइंट को हम लोग देखते हैं वितायोग किस प्रकार की सस्ता है तो अर्द ने आई संस्ता है नेश्टे क्रिसी जोतकर का सुझाओ किस समीती ने कब दिया था तो के अन राजा समीती ने 1972 में दिये थे पेमेंट ऑफ ग्रेच्वेटी एक्ट 1972 के अनुसार ग्रेच्वेटी भुकतान का अधिक्तम सीमा कितना होता है तो दस लाग तक आप कोई भी कंपनी या सराज सरकारिक द्वारा ग्रेच्वेटी दी जाती है एक फैक्टरी एक्ट उनिस और तालिस में इसका वर्नन किया ग करता है क्या कहलाता है आएकर इंकम टेक्स कहलाता है नीगम कर यानि कॉर्परेट टेक्स किस पर लगाया जाता है तो घरेलू एंविदेसी दोनों कंपनियों पर लगाया जाता है या आपके घरेलू हो या विदेसी कंपनी है अप्टूबर 2019 या उसके बाद अस्थापित ह होने वाली 31 मार्च होने वाली तथा 31 मार्च 2023 से पहले उत्पादन सुरू करने वाली कंपनियों के लिए नीगम कर की अधार 25% से घटा कर 15% कर दिया गया है निश्ट है आयात यह उने यात पर लगाया जाने वाले कर को किस नाम से जानते तो सीमा कर कस्टम डूटी लगाया जाता है जो आपका सीमा पर लगाया जाता है निश्ट है आयकर अधिनियम की धारा 88 के अंतरगत कर छूटों का समाप्त करनी के उनसे सा किस समीती ने की थी केलकर समीती द्वारा किया गया था कि इसको छूट जो है कर में इसको समाप्त कर दिया जाए काफी यह सही नहीं हो चलिए नेश्ट है भारतिय राश्टिय राजमार पर दिखर है निशनल हाईवे ऑथरोटी ओप इंडिया के वित्थ का परमुक सुरुत क्या है तो इसका परमुक सुरुत जो है वा है आपका उपकर एक चेस लगा दिया जाता है क्या होता है यह नीचे लिखा हुआ किसी वि प्रीट्रर दिया जाता है और सिवा कर सर्विस टेक्स बीकरिकर उत्पाद्न सूल के तता सीमा सूल के स्ट्वर्डूटी के kau अंत्रगत आते हैं तो ये सारे indirect tax आते हैं आप पर्टेक्ष कर direct tax और indirect tax को आप अच्छे से समझेगा नेश्ट है जैसे income tax आपके direct आप पे लगाए जा रहा है तो वाद direct tax है पर्टेक्ष कर है नॉवंबर 2017 को पंद्रवे वित आयोग का अध्यक्ष किने नियुक्त किया गया व्यक्तिगत रूप से तता समाज के लिए हनिकारक वस्तुओं एम से वहाँ पर लगाया जाने वाला कर क्या कहलाता है सीन कर जो समाज के लिए हनिकारक है कुछ है ऐसा तो उस पे सीन कर लगाया जाता है इस्टाम सूल की इस्टाम डूटी का आरोपन इस्टाम केंदर सरकार करती है तता संग्रा यह विनियो जनराज सरकार करती है यह आप याद रिखेगा इस्टाम डूटी केंदर सरकार दोरा लगा रहा चाता है लेकिन उस पर संग्रहन उसको कलेक्शन और विनियो जनराश सरका करती है नेश्ट है जब आए में विरिदी होने के साथ उस पर लगने वाले करों की विरिदी में विरिदी हो तो उसे प्रगती सिल कर परनाली कहती है आयमे वृदि होने के साथ उस पर लगने वाले कर की दर में भी वृदि हो तो उसे प्रगति सिल परनाली कहते हैं तो दोस्तो ये थे आज के दस इंपॉर्टन टॉपिक जिसको मैं पूरा कोसिस किया हूँ तो अगर आप लोग को वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज मेरे चैनल को आप लोग जादा से जादा लोगों तक पहुंचाईए इसे शेयर कीजिए यही मेरे आप लोग से रिक्वेस्ट है तो मिलते हैं हम लोग नेश्ट वीडियो में